शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। अब आधे घंटे में कोरोना टेस्ट टेस्ट के लिए किसी लैब की जरूरत नहीं। व्याहड़पेठ स्वास्थ्य केंद्र में लगाया नया मशीन। nagpur तहसील में पहली बार कोरोना परीक्षण केंद्र बना व्याहड़पेठ स्वास्थ्य केंद्र। देश भर में कोरोना वायरस परीक्षणों की गति तेज होने के बावजूद भी कोरोना परीक्षण के बाद एक रिपोर्ट आने में लंबा समय लगता है, इसलिए मरीजों को समय पर उपचार नहीं मिलता है। कभी-कभी परीक्षण रिपोर्ट प्राप्त होने से पहले रोगी की मृत्यु हो जाती है। ऐसे मामलों को रोकने के लिए रैपिड एंटीजन टेस्ट की मंजूरी के साथ कोरोना परीक्षण अब तुरंत किया जाएगा और प्रयोगशाला की आवश्यकता भी नहीं होगी। शिक्षण सभापति भारतीताई पाटिल ने नागरिकों को जानकारी दी। व्याहड़पेठ आरोग्य केंद्र के रैपिड एंटीजन यूनिट के उद्घाटन व्याहड़पेठ आरोग्य कल्याण समिति व अध्यक्ष शिक्षण सभापति भारतीताई पाटिल, उपाध्यक्ष ममताताई धोपटे के हाथों किया। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने महाराष्ट्र सरकार द्वारा राज्य में पचहत्तर हजार रैपिड परीक्षणों टेस्ट यूनिट लगाने की घोषणा की। इस अवसर पर समिति के सदस्य अविनाश पारधी, सुधीर करंजीकर, शिरपुर भुयारी, सरपंच गौरीशंकर गजभिये, व्याहड़पेठ सरपंच विठोबा काळे, मालू भोयर, सुनंदा सातपुते मुख्य रूप से उपस्थित थे। रैपिड टेस्ट से कुछ ही मिनट में रिजल्ट मिलता है। इसमें कम लागत में काम कर सकता है। के बारे में विस्तृत जानकारी medical officer doctor Sushma Dhurve, doctor Sonali Bake ने जानकारी। इस मौके पर 21 लोगों का टेस्ट किया गया। स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टर हरीश सूर्यवंशी, कुंदा सहारे, रजनीश गोलाइत, मधुकर माकड़े, ज्योति दुबे उपस्थित थे। इन सभी ने सहयोग किया। INBCN News के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।